नमस्कार, JK News Today में एक बार फिर से आपका स्वागत है। माता वैष्णो देवी श्राइन बोर्ड इस वर्ष के दौरान ट्रेजेडी में हमें कुछ अहम जानकारी मिली है। जो आज ये ट्रेजेडी हुई है उसको लेकर हमें एक अहम जानकारी मिली है। प्रशासनिक अधिकारियों से पता चला है कि नव वर्ष पर जो श्रद्धालुओं की भीड़ एकत्रित होने के कारण वैष्णो देवी श्राइन के गेट नंबर तीन के बाहर मची भगदड़ में अधिकारी रूप से पुष्टि की गई है कि जो आज ये ट्रेजेडी हुई है उसको लेकर इसकी पुष्टि की गई है कि बारह श्रद्धालु मारे गए हैं और चौदह जो श्रद्धालु हैं वो गंभीर रूप से घायल हैं। जी हाँ, आज जो ये माता वैष्णो देवी में जो ट्रेजेडी हुई है उसको लेकर हमें एक प्रशासनिक अधिकारियों से एक अहम जानकारी प्राप्त हुई है कि ये जो भीड़ एकत्रित हुई थी माता वैष्णो देवी श्राइन में, उसमें बारह श्रद्धालुओं की बारह श्रद्धालु मारे गए हैं और लगभग चौदह श्रद्धालु घायल हैं। ऐसा तब हुआ जब गेट नंबर तीन के सामने जम्मू कश्मीर के बाहर से आए श्रद्धालु के दो ग्रुप्स में झगड़ा हो गया। हाथापाई होने के बाद जब एक ग्रुप के लोग पैनिक हुए और भागने लगे, जिसके कारण भगदड़ मच गई और भगदड़ मच जाने के कारण जो वहाँ के वहाँ पर भीड़ थी, भगदड़ मच जाने के कारण वहाँ पर लोग जो है वो डर के कारण इधर उधर भागने लगे। ऐसा हमें अधिकारियों ने बताया है। श्राइन बोर्ड के अधिकारियों से, से हमें इस बात की पुष्टि की गई है कि ग्रुप के जो दो ग्रुप्स थे, दो ग्रुप के लोगों के बीच में जम्मू कश्मीर के बाहर से आए ये ग्रुप थे जिनके बीच में झगड़ा हो गया और झगड़ा हो जाने के कारण एक ग्रुप जो था वो पैनिक हो गया, जिससे ये भगदड़ मच गई और जिसके द्वारा ये जो ये है भगदड़ मच जाने के कारण वहाँ पर ऐसी स्थिति बन गई। और ऐसी स्थिति को देखते हुए ये जो घटना बनी है उसको देखते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह के साथ जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर सीधे संपर्क में हैं। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा ने इस घटना पर दुख जताते हुए एक उच्च स्तरीय इंक्वायरी का ऑर्डर कर दिया दिया है। इस इंक्वायरी को principal secretary home Shaleen Kabra head करेंगे और एडिशनल डीजी पुलिस जम्मू मुकेश सिंह और डिविजनल कमिश्नर राघव लंगर इसको हेड करेंगे। तो जैस, जैसे ये दुखद घटना हुई, इस इसको लेकर एलजी सिन्हा ने जो दुख जा, जाहिर किया है और इंक्वायरी करने के लिए कह दिया है। और जो ये इंक्वायरी है, जो इस इस इंक्वायरी को principal secretary Shaleen principal secretary home Shaleen Kabra head करेंगे और एडिशनल डीजी पुलिस जम्मू मुकेश सिंह और डिविजनल कमिश्नर राघव लांगर इसको हेड करेंगे। सो, मैं फिर से आपको ये बता देती हूँ कि माता वैष्णो देवी में जो ये आज दुर्घटना हुई है नव वर्ष के पहले दिन में, तो जहाँ इसकी अहम जानकारी हमें प्रशासनिक अधिकारियों से जो पता चली है वो ये पता चली है कि गेट नंबर तीन पर जो जम्मू कश्मीर में जम्मू कश्मीर के बाहर से जो लोग आए थे उन्होंने गेट नंबर तीन पर उनकी आपस में बहस हो गई। बहस हो जाने के कारण एक ग्रुप जो था वो पैनिक होकर भगदड़ भागने लगा, इधर उधर भाग, फिर उसके कारण भगदड़ मच गई जिसमें बारह जो श्रद्धालु थे उनकी मौत हो गई और चौदह श्रद्धालु घायल हो गए। ये गेट नंबर तीन पर हुआ है और इसकी जो हमें जानकारी है, अहम जानकारी है, वहाँ के प्रशासनिक अधिकारियों ने दी है। इस भगदड़ पैनिक हो जाने के कारण भगदड़ मच गई और जिसके कारण बारह लोगों ने अपनी जान गंवा दी और कई जो चौदह लोग हैं गंभीर रूप से घायल हैं वहाँ पर। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी इस घटना पर दुख जाहिर किया है और इस घटना को लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह ने जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा के साथ सीधे मनोज सिन्हा के साथ सम, सीधे संपर्क में हैं और लेफ्टिनेंट मनोज सिन्हा ने इस घटना को पर दुख जताते हुए उच्च स्तरीय इंक्वायरी करने को कहा है और इस इंक्वायरी को इस principal secretary home Shaleen Kabra head करेंगे और एडिशनल डीजी पुलिस जम्मू मुकेश सिंह और डिविजनल कमिश्नर राघव लंगर इसको हेड करेंगे। जब तक स्थिति नॉर्मल नहीं हो जाती तब तक माता वैष्णो देवी की यात्रा को स्थगित कर दिया गया है। तो जिस तरह से ये वहाँ पर हादसा हुआ है उसको लेकर जो इंक्वायरी बिठाई गई है और कहा गया है कि जब तक स्थिति नॉर्मल नहीं हो जाती तब तक जो माता वैष्णो देवी की यात्रा है उसे स्थगित कर दिया गया है। और लाइव अपडेट्स के साथ जुड़े रहिए JK News Today के साथ। जैसे ही हमें और इसके बारे में जानकारी मिले मिलेगी हम उसी वक्त आपके साथ रूबरू होंगे आपको और अब आ, इस जानकारी से अवगत कराने के लिए। धन्यवाद। सुरक्षित रहिए। नया साल आप सबके लिए मंगलमय हो। JK News Today की तरफ से हैप्पी न्यू ईयर।